सभी प्यारे छात्रों का एक बार फिर से स्वागत है और lens par adharit महत्वपूर्ण न्यूमेरिकल हम लोग कर रहे हैं और परीक्षा की दृष्टि से बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट रहते हैं। तो इसमें जो प्रश्न क्रमांक तीन है, मतलब हम तीसरा क्वेश्चन lens par adharit लेके आए हैं। इसके पहले हमने दो क्वेश्चन किए हैं। तो इसमें दिया गया है कि उस लेंस की फोकस दूरी ज्ञात कीजिए जिसकी क्षमता माइनस दो दशमलव जीरो डायाप्टर है और यह किस प्रकार का लेंस है। काफ़ी अच्छा सवाल है, लेकिन इसको कैसे करना है वो मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले जो हमें दिया रहता है हम वहीं से स्टार्ट करेंगे एग्जाम में। तो हम लिखेंगे हल और फिर लिख देंगे दिया है, और हमें जो दिया गया है वो है लेंस की क्षमता। तो लेंस की क्षमता यानी पावर ऑफ लेंस पी बराबर हमें दिया गया है माइनस दो दशमलव जीरो डायआप्टर, ठीक है। और फोकस दूरी ज्ञात कीजिए, मतलब हमें एफ का मान निकालना है, एफ बराबर क्वेश्चन मार्क इतना लिख देना है। फिर हम लिखेंगे कि सूत्र जो हमें दिया गया है हम उसी का सूत्र लगा देंगे। तो हमें लेंस की क्षमता का सूत्र पता होना चाहिए। तो लेंस की क्षमता का सूत्र होता है P बराबर एक बटे एफ, ये लेंस की क्षमता का सूत्र होता है। तो अगर हमें F का मान निकालना है तो F को हम ऊपर ले जाएँगे और P को हम नीचे ले आएँगे। तो F बराबर होगा एक बटे P, ठीक है, क्लियर हुआ। अब जो P होता है ना, P का हमें मान दिया गया है तो हम F का मान निकाल देंगे। तो F बराबर एक बटे और P का मान है माइनस दो दशमलव जीरो, ठीक है। अब ये हमने लिखा, चूंकि ये एसआई सिस्टम में जो है सूत्र बनाया गया है तो इसका जो भी उत्तर आएगा वो मीटर में आएगा, ठीक है। फोकस दूरी जो भी आएगी वो मीटर में आएगी। तो F बराबर, क्योंकि मीटर एक एसआई पद्धति का मात्रक है। तो अब हमने इसको जब भाग कर दिया तो देखो बटे में हम कितना लिख सकते हैं, दस लिख सकते हैं। या फिर हम ऐसा कर दें कि जैसे माइनस दो दशमलव जीरो है तो वो दो दशमलव जीरो का कोई अर्थ नहीं बनता, तो हम इसको माइनस एक बटे दो ही लिख सकते हैं, क्योंकि दशमलव में जीरो का मतलब ही कुछ नहीं होता। तो माइनस एक बटे दो। तो अब माइनस एक बटे दो को अपन ऐसे भी लिख सकते हैं कि माइनस और जीरो पॉइंट फाइव भाग करेंगे तो जीरो दशमलव पाँच और मीटर आ जाएगा भाग करने से। अब इसके बाद मीटर को सेंटीमीटर में बदलेंगे तो हम सौ से गुणा कर देंगे, क्योंकि हम जानते हैं कि सौ सेंटीमीटर बराबर एक मीटर होता है। तो ये बड़ी राशि है मीटर, तो मीटर से हमें क्या बदलना है, सेंटीमीटर बदलना है छोटी राशि में। तो जब भी बड़ी राशि से छोटी राशि में बदलो तो सौ से गुणा करना है। तो माइनस जीरो दशमलव पाँच गुणित सौ, अब बन गया ये सेंटीमीटर, ठीक है। तो एक मीटर की जगह पे सौ लिखा तो सौ लिखने से सेंटी शब्द आ गया, तो सेंटीमीटर। अब सौ का गुणा इसमें करेंगे तो क्या आएगा, तो पाँच एकम पाँच, तो पाँच सौ आ गया। लेकिन एक अंक बाद दशमलव है तो एक अंक बाद दशमलव वापस कर दिया, तो पचास जो है सेंटीमीटर उत्तर आएगा। सौ का गुणा पाँच में करेंगे क्योंकि पाँच के आगे जो भी लिखा है वो उसका, उसकी कोई वैल्यू नहीं है जीरो की, ठीक है। तो पाँच, पाँच सौ, पाँच, पाँच गुणे सौ, पाँच सौ हो गया, लेकिन एक अंक दशमलव लौटाना पड़ेगा, तो एफ बराबर आएगा पचास दशमलव जीरो सेंटीमीटर। यही आपकी फोकस दूरी हो जाएगी सेंटीमीटर में। और मीटर में कितनी आ रही है, मीटर में आ रही है माइनस जीरो दशमलव पाँच मीटर। क्लियर हुआ कि नहीं? तो ये सवाल हमने कर लिया है। अब इसको आप अच्छे से नोट कर सकते हो, तो मैं स्क्रीनशॉट लेने के लिए कहूँगा, तो आप यहाँ से स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे, इसके बाद यहाँ पे, ठीक है, ओके।